Good morning children, today we will study lesson Sunny and Minnie Okay, आज हम लेसन पढ़ेंगे Sunny and Minnie जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं, ये कौन है? ये Minnie है This is Minnie, Okay Now, on the second picture, ये कौन है? ये Sunny है ये Sunny है, Sunday के सुबा हो चुकी है और Sunny जो है वो अपने बिस्तर पर लेटा हुआ है लेकिन अभी भी उसका उठने का कोई mood नहीं है वो एकदम बेताहाशा सोया हुआ है ममा ने कहा बेटा उठ जाओ, सुबा हो चुकी है लेकिन Sunny को उठना ही नहीं है बिल्कुल एकदम आखे बंद करके, मुझ खोल कर एकदम सोया हुआ है वो उसे बिल्कुल नहीं उठना है और उठने का उसका आगे कोई mood भी नहीं है तभी उसी समय वहाँ से Minnie गुजरती है और Minnie ये देखती है कि Sunny सोया हुआ है अभी तक से वो उठानी तो उसको आवाज लगाती है Sunny उठ जाओ अभी तक से तुम सोय हुए हो ये सुनते ही Sunny की आँके खुल जाती है और वो बिस्तर पर लेटे-लेटे ही कहता है कि अच्छा Minnie चलो आज हम खेलेंगे Minnie को बड़ा ही आश्चरे होता है वो सोचती कि अभी ये बिस्तर पर ही लेटा हुआ है उसकी आँके खुली है और वो कह रहा है कि चलो हम जाकर खेलेंगे तो Minnie तुरंट उसे कहती है Sunny तुम देखो तो तुम तो गंदे लग रहे हो तुम तो क्लीन नहीं हो देखो ये उसका चेहरा कैसा दिख रहा है इसकी बाले बिखरे हुए है इसके होट के पास कितने सा वाइट वाइट लगा हुआ है तो वो कहती है कि तुम तो गंदे हो पहले अपने आपको जाकर क्लीन करो और Sunny बिल्कुल मानता ही नहीं वो कहता है नहीं मैं तो एदम साफ सुतरा हूँ तो Minnie कहती है अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो अपने आपको मिरर में देख लो तो Sunny कहता है ओके तुम कह रही हो तो मैं देख लेता हूँ वो दूपो जाता है और अपने आपको मिरर में देखता है तो Sunny को यकीन हो जाता है Minnie कहती देखो देखो तुम्हारे दाद कितने पीले हैं, तुम्हारे होट कितने स्टिकी हैं, तुम्हारे बाल बिखरे हुए हैं सनी कहता है, येस मैं तो कितना अगली दिख रहा हूँ, मैं अपने आपको क्लीन करूंगा तुम सच कह रही हो मैं तुरंट अभी जाता हूं और अपने आपको clean करता हूं वो तुरंट बाथरूम में जाता है और ब्रश करता है तीद अपने शरीर को बहुत अच्छे से clean करता है साबून से रगड कर अपने आपको saaf करता है ताकि वो neat and clean दिखे और फिर वो जाता है साफ कपड़े पहनता है साफ कपड़े पहनने के बार में अपने बालों को अच्छे से वो सवारता है और एकदम neat and clean होकर मिनी के सामने आता है मिनी कहती है वाव सनी तुम कितने neat and clean लग रहे हो मुझे न साफ सुतरे लोग बहुत पसंद है मैं साफ सुतरे लोगों को ही अपने friends बनाती हूँ आप तुम कितने अच्छे लग रहे हो चलो आप हम चल कर खेलेंगे ऐसा कहकर मिनी कहती है सनी को देखकर वो बहुत खुश होती है आपको भी ऐसा ही करना चाहिए जितने आप neat and clean रहोगे आप उतने अपने friends बनाओगे healthy and fit रहोगे बिमारियों से दूर रहोगे classes miss नहीं करोगे और अपने homeworks को भी सही धंग से कर पाओगे ओके चिल्रेंग तो चलो अभी now we will revise some of the words of this lesson we will revise okay children so now again we are going on our topic so we will go to our topic that is the first point now topic sunny and mini now this is mini we will read the sentence this is mini this is mini okay now we will we have studied this is sunny this is sunny on sunday morning he is lying on the bed he is lying on the bed as soon as mini comes what does sunny does here comes mini hey sunny you are still lying on the bed sunny opens his eyes and say let's play mini okay now see what happens mini says you look so dirty mini says you look so dirty sunny says I am clean sunny says I am clean he is not accepting that he is looking dirty so then what happens come on sunny look yourself in the mirror sunny says okay now he is accepting that okay let me see myself in the mirror so he goes and he wash himself in the mirror now mini says your teeth are yellow your lips are sticky your hair are messy your hair are messy sunny says yes I am looking ugly I will clean myself he has accepted what mini is saying and now he is telling that yes mini you are right now sunny brushes his teeth and takes a bath now see sunny is brushing his teeth he is taking a bath now let us see what he is doing then sunny wears new clothes combs his hair and then comes to play with mini then he comes to play with mini now see what is the reaction of mini mini says wow sunny you are looking neat and tidy I like clean friends come let's play so see now when you look neat and clean you look pretty you look very beautiful girls look beautiful boys look handsome so this is the way you should treat yourself always be neat and clean so that your day is good you will attract more friends your day will be very great you will not miss your school you will not miss your homework and you will enjoy your day this is the way you should live so that you will be healthy happy and enjoy your day ok children thank you